Japanese language में कितनी पढ़ाई, कितनी सैलरी और कैसे। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमारे इंस्टीट्यूट में इस नंबर पे कॉल करके स्टूडेंट्स जब पूछते हैं कि सर मुझे कितना पढ़ना होगा अगर इतनी सैलरी चाहिए तो हम उनको आंसर करते हैं कि Japanese language में जैसे N3 level पर 6 लाख का पैकेज, उसके बाद N2 level या थोड़े एक्सपीरियंस के बाद 10 लाख का पैकेज, और एक्सपीरियंस के बाद 14 या 18 लाख का पैकेज होता है, जिसको आप नेट पर भी कंफर्म कर सकते हैं। तो उनका अगला सवाल होता है कि इसके लिए कितना पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए, ये एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, यानी कि इसका आंसर एक नहीं है। फॉर एग्जांपल, कुछ स्टूडेंट्स एक साल में ही अर्निंग के लेवल तक पहुंच जाते हैं, कुछ 2 साल में पहुंच पाते हैं, कुछ स्टूडेंट्स एक साल में ही अपनी सैलरी को डबल कर लेते हैं, कुछ 2 साल में ही थोड़ा सा इंक्रीज़ कर पाते हैं। डिपेंड करता है कि उनको कितनी फास्ट अर्निंग करनी है और वो कितने मोटिवेटेड हैं। लेकिन ये वीडियो मैंने आपको इस बात से मोटिवेट करने के लिए बनाया है कि अगर हम एक एवरेज प्लान को भी लेके चलें तो भी आप देख सकते हैं कि MBA, engineering, IAS, civil engineering, इन सब ट्रेडिशनल कोर्सेज के कंपैरिजन में काफ़ी आसान होता है Japanese language सीख के जॉब लेना, उस जॉब से हाई सैलरी लेना और उसी जॉब से Japan जाना या फिर आगे के बिजनेस प्लान्स बनाना। अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो मैंने इन वीडियोस में बताया है कि सिर्फ फॉरेन ट्रैवल ही नहीं, हाई सैलरी ही नहीं, बल्कि एक इंटरनेशनल एक्सपीरियंस मिलता है आपको, जो आपका बिजनेस माइंड बनाने में भी काफ़ी हेल्प करता है। मैंने ये भी बताया कि Japan में कैसे आप लैक्स में कमा सकते हैं मंथली सैलरी। तो आप अपना टारगेट एवरेज प्लान का ही बनाइए, जो कि पहले N3 level तक पहुंचने का है। उससे पहले जॉब या सैलरी के बारे में मत सोचिए। सोचिए कि जो टाइम मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, जो मेहनत मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, ये किसी को दिखाने के लिए नहीं है, बल्कि मेरे खुद के फ्यूचर के लिए ही है, फ्यूचर इन्वेस्टमेंट की तरह से है। जैसे हमें कई बच्चे कहते हैं कि सिर्फ मम्मी पापा को दिखाने के लिए मैंने कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना था तो मैंने कर लिया, तो हम उनको कहते हैं कि उस वजह से ही सही, कोई बात नहीं। अगर आप सीरियसली अपना एक साल Japanese language पढ़ने में इन्वेस्ट करते हैं तो फिर वो आपकी सारी ज़िंदगी काम आएगा, वो आपको सारी ज़िंदगी रिटर्न देगा। तो जल्दी से जल्दी अर्निंग के लेवल तक यानी N3 तक कैसे पहुंचा जाए या किस तरह से जॉब ली जाए, ये मैंने अपने इन वीडियोस में कंपेयर करके भी बताया कि अगर आप इंस्टीट्यूट से पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं, सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, nihongomax.com से भी पढ़ सकते हैं, तो आपको क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या इन्वेस्टमेंट्स करनी पड़ेंगी, किस-किस चीज़ में मुश्किल आती है, किस-किस चीज़ में आसानी आती है।
ऑनलाइन Japanese पढ़ सकते हैं जिसका मंथली खर्चा सिर्फ 2-2.5 हज़ार का आता है, या फिर अगर आप ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में आते हैं तो उसका भी खर्चा 2,500 से 3,000 तक का आता है मंथली। ठीक है, तो आप इस स्केल को एक बार अगर बना ले दिमाग में, इन्वेस्टमेंट होगी टाइम की भी, मनी की भी, मेहनत की भी, लेकिन उसके बाद रिटर्न जो है वो काफ़ी अच्छी होती है। और क्या आप ऐसे टीचर से पढ़ना चाहते हैं जिसने खुद ही अभी Japanese पढ़नी शुरू की है, या ऐसे टीचर से जिसको Japan में 7 साल का, इंडिया में 5 साल का Japanese language से रिलेटेड एक्सपीरियंस है, जिसके N5 से N1 तक सारे लेवल्स क्लियर है और Japan गवर्नमेंट से फुली पेड स्कॉलरशिप अवॉर्डेड है? उस टीचर का नाम है nihongomax.com, जहां N5 से लेकर N1 तक, बिजनेस Japanese से लेकर kaiwa तक, chokai से dokkai तक, शुरू से लेकर आखिर तक Japanese language का सब कुछ सिखाया गया है हिंदी में। तो भी आप अपने लैपटॉप पर या फिर अपने मोबाइल पर खोल के देख सकते हैं nihongomax.com। और अगर आप वहाँ से भी पढ़ते हैं तो सिर्फ मंथली आपको 500 रुपये के खर्चे में आप N5 से लेकर N1 तक सारे लेवल्स, जितनी स्पीड आपके अंदर है आप उसको ग्रास्प कर सकते हैं। जो ना सिर्फ JLPT clear करवाता है बल्कि जिसने कई स्टूडेंट्स को जॉब भी दिलवाई है और JLPT भी क्लियर करवाया है। तो देखिए, जॉब ज्वाइन करने के बाद आपकी Japanese language सीखने का जो स्टाइल है और स्पीड है दोनों ही बदल जाते हैं। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी बताया कि जॉब बहुत जल्दी आपको वो सब सिखा देती है जो हमें लगता है कि हमारे लिए बहुत ही मुश्किल है या फिर इम्पॉसिबल है। जैसे Japan जाना, प्रमोशन पाना, Japanese लोगों के साथ मीटिंग कंडक्ट करना, ट्रैवल करना, उनसे कनेक्शंस बनाना, वर्क वीज़ा वगैरह का पता लगाना और फाइनली Japan जाके सक्सेसफुल करियर बनाना, सक्सेसफुल बिजनेस बनाना। फिर मुझे स्टूडेंट्स अपना सक्सेसफुल एक्सपीरियंस बताते हैं क्योंकि अब उनका दिमाग अपने आप चलने लग गया होता है। I hope आपको भी ये मोटिवेशन मिली होगी कि कितना भी मुश्किल नहीं है Japanese को सीख पाना और अपना करियर बनाना। जितना लोग बोलते हैं उतना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में अगर आपको लगे कि कांजी वगैरह या पढ़ने के स्टाइल्स कितने सारे हैं, मैं कौन सा स्टाइल लूँ या मैं अपना टाइम कैसे बचाऊँ, तो आप ज़रूर मेरे सारे वीडियोस को फॉलो कीजिए। I am sure मैंने अपनी पूरी नॉलेज डाली है, आपको बहुत बहुत कुछ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you so much.